नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, DRDO की साइड से एक और धुआंधार अनाउंसमेंट किया गया है और इस अनाउंसमेंट में DRDO की साइड से एक सबमरीन से लॉन्च होने वाली 3000 किलोमीटर वाली मिसाइल का टेस्ट जल्द ही होने जा रहा है और इस मिसाइल की रेंज 3000 किलोमीटर होने वाली है। लेकिन अभी हाल ही में ही DRDO की साइड से अपनी अग्नि प्राइम मिसाइल का टेस्ट किया गया था और इस मिसाइल टेस्ट के दौरान DRDO की साइड से ये क्लेम किया गया था कि जो अग्नि प्राइम मिसाइल भारत ने बनाई है, उसकी जो रेंज होने वाली है 1500 से 2000 किलोमीटर होने वाली है। लेकिन अलग-अलग कंट्री के एक्सपर्ट की साइड से ये कहा गया था कि DRDO इस मिसाइल की रेंज को लेकर झूठ बोल रहा है। ऐसे में इस न्यूज़ के चलते चाइना भी बहुत ज़्यादा खुश हुआ था। और दोस्तों, चाइना इस वजह से ज़्यादा खुश हुआ था क्योंकि जितने भी चाइना के पॉपुलेटेड एरिया हैं, उस एरिया को हमारी अग्नि प्राइम मिसाइल कैप्चर नहीं कर पा रही थी। यानी कि अग्नि प्राइम की रेंज में चाइना के जितने भी पॉपुलेटेड एरिया थे वो नहीं आ रहे थे। लेकिन अब जो DRDO की साइड से ऐलान किया गया है, इसे सोचकर पूरे चीन के पसीने निकले हुए हैं। ऐसा इसलिए है दोस्तों क्योंकि भारत अब जो ये मिसाइल टेस्ट करने वाला है, एक तो इस मिसाइल की रेंज ही 3000 किलोमीटर होने वाली है, दूसरा भारत इसे सबमरीन से लॉन्च कर सकता है और सबमरीन से लॉन्च होने वाली मिसाइल का ये फायदा होता है कि आप इसे अपने दुश्मन देश के बिल्कुल पास में जाकर फायर कर सकते हैं, जिस वजह से ये मिसाइल और ज़्यादा घातक हो जाती है। लेकिन अभी DRDO की साइड से इस मिसाइल के नाम का खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि DRDO अपनी सबसे घातक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस के एक्सटेंडेड वर्जन का टेस्ट करने वाला है। और अगर ब्रह्मोस 3000 किलोमीटर की रेंज में आ जाती है तो पूरा का पूरा चाइना ब्रह्मोस से खौफ में आ जाएगा। Thanks for watching this video. Have a good day.